आज की इस वीडियो में हमने Gupta Dynasty के बारे में पढ़ना है, लेकिन Gupta Dynasty में भी सबसे इम्पोर्टेंट नाम आपके सामने आने वाला है Queen Didda का। ये नाम बड़ा इम्पोर्टेंट है, ये आज हमने पढ़ना है इनके बारे में, क्योंकि बड़ा कम हम जनरली पढ़ते हैं, अगर नहीं भी पढ़ा होगा तो आज की वीडियो इम्पोर्टेंट समझेगा इनके बारे में। इन्हें कैथरीन ऑफ कश्मीर का नाम भी दिया गया, इन्हें चुड़ैल रानी भी कहा गया। ये इनकी अगर मैं बात करूँगा, वैसे तो ये राज परिवार को बिलोंग करती थी, लेकिन परिवार ने इन्हें परिवार ने एक तरीके से अलग रखा हुआ था। स्टार्टिंग से ही प्रॉब्लम्स वगैरह फेस कर रही थी, डिसेबल्ड थी, चल नहीं पाती थी। उसके बाद जब हस्बैंड की डेथ हो जाती है, सती के लिए कहा जाता है कि जाओ तुम भी तुम भी मर जाओ इस तरह से करके। और बेटे को बड़ा करते हैं, राजा बनाते हैं, बेटा बाहर निकाल देता है और वो भी आगे चुड़ैल का दर्जा दे देता है। ये स्टोरी है Queen Didda की, रानी दीदा की, जिसे अनफॉरगेटन क्वीन भी कहा जाता है। हालांकि जो सही काम उन्हें छिपाया गया वो हम डिटेल में कवर कर लेंगे, ठीक है। पहले हम जो लेक्चर सीरीज़ हमने कंटिन्यू करी थी उस सीक्वेंस को मेंटेन करते हैं, फिर बीच में Queen Didda के बारे में हम पढ़ लेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो Medieval History of Kashmir हम पढ़ रहे थे यहाँ पर, जिसमें हमने लास्ट के वीडियो में मिडिवल हिस्ट्री में लास्ट के वीडियो से ही स्टार्ट करी थी, जब हमने उत्पला डायनेस्टी को स्टार्ट करा था। उत्पला डायनेस्टी से आपकी Medieval History Kashmir के स्टार्ट होती है, वो हमने कवर कर लिया। उसके बाद हम Gupta Dynasty की तरफ चलते हैं। Gupta Dynasty में टाइम पीरियड लिखा हुआ है कि एक हज़ार तीन एडी तक टाइम पीरियड था। एग्जैक्ट डेट अभी आपके सामने क्लियर हो जाएंगी, स्टेप बाय स्टेप चलते सब कुछ क्लियर होता जाएगा। देखो Gupta Dynasty की बात करें, यहाँ पर टाइम पीरियड मेंशन करके 939 से लेकर 1003 एडी तक का टाइम पीरियड था, लेकिन एग्जैक्टली ऐसा नहीं हुआ था। जैसे ही उत्पला डायनेस्टी का एंड हुआ था, उसके बाद जो ये वाला टाइम पीरियड है इसे ब्राह्मणिक रूल कहा जाता है। समझ गए हो कि 10 ईयर्स तक जो है वो ब्राह्मणिक रूल चला था। उसके बाद Gupta Dynasty की स्टार्टिंग हुई थी। एग्जैक्ट अगर हम Gupta Dynasty की बात करें, वो पर्वगुप्त फाउंडर माने जाते हैं। तो जो टाइम पीरियड होगा वो 949 से लेके 1003 एडी तक करना है। क्लियर हो गया? हम कवर करते हैं बिल्कुल सीक्वेंस में। उत्पला डायनेस्टी हमने एंड करी 939 एडी में। उत्पला डायनेस्टी जैसी एंड होती है, फिर यशकार देव की बात करेंगे, जो कि प्रभाकर देवा के बेटे होते हैं। इन्हें ब्राह्मण जो है वो गद्दी पर बिठा देगी, तुम आज के बाद रूल करोगे। ये वही हैं जिन्होंने आप कल की वीडियो में बताया था एक राजा के बारे में, उसे मारा था या फिर मारने में हेल्प करी थी। तो ये वो प्रभाकर देवा की बात कर जा रहे हैं, इन्हें वहाँ पे गद्दी पे बिठाया जाता है, आज से तुम रूल करोगे। तो 939 से लेके 948 तक रूल करते हैं। फिर इनके बेटे संग्राम देव आते हैं, वो भी रूल क्या करते हैं यहाँ पर। संग्राम देव के बाद जो है यहाँ से कहानी स्टार्ट होती है। पर्वगुप्ता जो है आगे बेटे वाली सीक्वेंस चलती जा रही है। पर्वगुप्त जो है जब इनकी स्टार्टिंग होती है तो यहाँ से जो Gupta Dynasty की सही स्टार्टिंग होती है कश्मीर में, इसीलिए इन्हें Gupta Dynasty का फाउंडर भी माना जाता है। फिर पर्वगुप्ता के बाद आते हैं इनके बेटे क्षेमगुप्त। क्षेमगुप्त की बात करेंगे, यही क्षेमगुप्त जो है वो शादी करते हैं प्रिंसेस दीदा से और इन्हें कहा जाता है बाद में दिद्दा शेमा के नाम से नहीं जाना जाता, वो क्यों, वो सब कुछ अभी आपको क्लियर होता जाएगा। अभी मेन क्या था कि Gupta Dynasty के में हमने जो पढ़ना है वो Queen Didda के बारे में ही पढ़ना सही तरीके से, क्योंकि पर्व गुप्ता फाउंडर हुए, उनके बाद पर्व गुप्ता के बाद बात करेंगे शेम गुप्ता की टर्न आती है और शेम गुप्ता किससे, Queen Didda से शादी कर लेते हैं। अब Queen Didda की बात करेंगे, मूवी इनके ऊपर बनने वाले, अब रिलीज़ हो जाए जल्दी से तो वो बेटर रहने वाला है। kangana ranaut आप या आप इनको देख रहे हो तो इन्होंने ट्वीट करके बताया था, मैं जिनको हिंदी नहीं पढ़नी आती पर पढ़ के बताऊंगा यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए कहा गया है, हमारा भारतवर्ष साक्षी रहा है झांसी की रानी जैसी कई वीरांगनाओं की कहानी का, ऐसी ही एक और अनकही वीरगाथा है कश्मीर की एक रानी की, जिसे मह, जिसने महमूद गजनवी को एक नहीं दो बार हराया। लेकर आ रहे मूवी का नाम जो था वो है ये Manika returns, Manikarnika returns the legend of Didda. ये 2021 के एंडिंग के आसपास जो अनाउंस कर था कि मूवी की मूवी जो हम उस पर काम वगैरह करेंगे, और कहा था कि 2023 तक आ ही जाएगी, लेकिन अभी आई नहीं फिलहाल, क्या पता एक्सपेक्ट करते हैं जल्दी इस पर काम भी स्टार्ट हो, यहाँ से बड़ा कुछ देखने को मिलेगा। फिलहाल ये कुछ पॉइंट्स जो Queen Didda के बारे में आपको मैंने बता दिया कि बचपन से कैसी कंडीशन थी, वो सब कुछ क्लियर होता है आपको, है ना। और ये जो पिक्चर आपको कॉइन्स देखने को मिले Queen Didda के टाइम पे जो बने थे, और ये जो ये दिद्दा कश्मीर की योद्धा रानी आशीष कौल की बात करेंगे, क्योंकि बुक है जिन, जिन जिसमें उन्होंने इनके बारे में बताया सब कुछ। अब हम चलते हैं इनके बारे में डिटेल में पढ़ लेते हैं। उससे पहले जो पहले अभी तक पढ़ाया है, जो आगे पढ़ाऊंगा, उन सभी के नोट्स आपको टेलीग्राम पर मिल जाता है। टेलीग्राम JK latest Info के नाम से अभी तक नहीं ज्वाइन करा है, कमेंट सेक्शन में लिंक मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, जाके ज्वाइन कर लो। हो सकता है पीडीएफ आपको एक दिन बाद दो दिन बाद मिले, लेकिन मिलते वहाँ पर ज़रूर हैं, तो वहाँ पर जाइएगा, वहाँ पर सब कुछ मिल जाएगा। और इंस्टाग्राम भी हमारा इसी नाम से, वहाँ पर भी अपडेट वगैरह मिलते रहते हैं, वो भी ज्वाइन कर लेना। और टेस्ट सीरीज़ का लिंक भी मिल जाएगा कमेंट सेक्शन में, वो भी ज्वाइन कर लेना, जो भी पढ़ाया जाता है उसके टेस्ट वगैरह होते रहते हैं। अब ये एक स्लाइड है, एक स्लाइड से आपकी सारी कहानी मैं यहाँ पे ख़त्म कर दूंगा, सब कुछ समझा दूंगा, ठीक है। इसको मैं छोटा कर लेता हूँ पहले। यहाँ पर देखो Queen Didda की बात करेंगे, किंग सिमराज की बात करेंगे, जो लोहारा डायनेस्टी के राजा हुआ करते थे, उनकी बेटी थी, तो यानी कि राज परिवार को बिलोंग कर रही थी। अपनी मदर साइड माँ की तरफ से बात करेंगे तो किंग भीम शाही की आगे ग्रैंड मतलब ग्रैंड डॉटर के तौर पर यहाँ पर आती हैं। और ये किंग भीम शाही की बात करेंगे, ये उदाबंद जो कि गंधार की कैपिटल हुआ करती थी, वहाँ के राजा हुआ करते थे। तो चाहे पापा के साइड से चाहे मम्मा के साइड से बात करो, दोनों तरफ से जो है ये एक तरह से आप कहो कि राज परिवार को बिलोंग करे। प्रिंसेस तभी तो कहा गया कि शेम गुप्ता ने प्रिंसेस दिद्दा से शादी की थी, लेकिन वही बात है कि लगता नहीं था कि कभी चल भी पाएंगे, यहाँ से वहाँ तक आगे तक चल भी पाएंगे, तो उन्होंने इतना कुछ कर दिया था यहाँ पर। हालांकि वो सब कुछ हटाया गया वहाँ पे, अब वो अलग बात है, लेकिन हाँ बड़ा कुछ किया उन्होंने उस टाइम पीरियड पर, वो भी अब देखेंगे कुछ कुछ मिनट्स में हम देख लेंगे सब कुछ। तो क्या होता है, 26 की जब इनकी एज होती है, शेम गुप्त से इनकी शादी होती है। शेम गुप्त भी आपको पता है Gupta Dynasty कंटिन्यू चल रही है, उसमें शेम गुप्त हैं, उनसे इनकी शादी हो जाती है। लेकिन शेम गुप्त की बात करेंगे क्योंकि इनके बारे में कहा जाता है, कलहन की बुक में भी मेंशन करा गया है, सिक्स बुक है शायद राजतरंगिणी की, वहाँ पे कलहन ने भी कहा है कि Queen Didda के बारे में कि देखो इनकी बात करेंगे, ये मेंशन कर रहा है कि इनको चला नहीं जाता था, इनको अगर एक जगह से दूसरी जगह जाना तो जाना होगा तो भी किसी की सपोर्ट चाहिए थी, उसके बिना नहीं जा सकती थी, ऐसी बातें भी मेंशन करी। उनकी खूबसूरती के बारे में बताया गया कि कितनी ब्यूटीफुल ये हुआ करती थी, और सिर्फ ब्यूटीफुल मतलब दिमाग से और दिल से नहीं, मतलब दिखने में भी ब्यूटीफुल थी ये बहुत ज़्यादा। तो इसीलिए जो कहीं क्षेमगुप्त को पता था कि ये चल नहीं पाती, फिर भी जो क्षेमगुप्त ने शादी की थी ब्यूटी से अट्रैक्ट होने के बाद। ये सारी कहानी बेसिक सी रहती है और वैसे भी फिलहाल आगे चलते कंटिन्यू करते रहेंगे। क्षेमगुप्त की बात करेंगे, इनका काम क्या था, जैसे शराब वगैरह ड्रिंकिंग वगैरह का पर्पज़ हुआ करता था, गैम्बलिंग वगैरह करना, शिकार पे जाना, इस तरह का काम हुआ करता था। तो क्षेमगुप्त की एक बार शिकार से आते हुए डेथ भी हो गई थी, इस तरह से कहा जाता है। अब जब क्षेमगुप्त की डेथ होती है, यहाँ पे ईयर मेंशन किया होगा nine eighty one, nine fifty eight का टाइम पीरियड से जब क्षेमगुप्त की डेथ हो जाती है ना। अब अगर मैं पहले के स्लाइड्स में आपको दिखाऊँ, पता नहीं टाइम पीरियड मेंशन किया नहीं किया मैंने यहाँ पे, हाँ बताया हुआ 958 तक का क्षेमगुप्त का टाइम पीरियड था। 958 में क्षेमगुप्त की डेथ हो गई। अब जब क्षेमगुप्ता की डेथ हो जाती तो सिस्टम क्या है वहाँ पर कि सती करनी पड़ेगी तुम्हें भी, अगर हस्बैंड की डेथ होगी तो वाइफ को भी मरना पड़ेगा, लेकिन नहीं, ये अपोज कर लेते। इवन इनके जो मिनिस्टर हुआ करते हैं उस टाइम पे, जो इनको बड़ा रॉयल माना करते थे कि हाँ ये कभी धोखा नहीं देंगे, चीट नहीं करेंगे, सपोर्ट करेंगे, वो भी उस टाइम कहते हैं नहीं सती का टाइम आ गया, ये सती कीजिए, तुम्हारा काम खत्म हो गया। क्योंकि सबको होता क्या था कि हस्बैंड की डेथ हो गई है, अब सिंहासन कौन संभालेगा, क्योंकि बच्चे छोटे हैं तो हम हमारा नंबर आ सकता है, हम गद्दी पे बैठ सकते हैं, इस तरह का सिस्टम चला करता था। लेकिन नहीं, वैसा नहीं हुआ, ये नहीं माने सती के लिए। इन्होंने क्या कहा, इनका बेटा था अभिमन्यु, वो छोटा था, लेकिन उन्होंने कहा कोई बात नहीं, वही राजा बनेगा, नाम उनका, लेकिन काम ये करेंगे, रिजेंट बन के रह रही थी उस टाइम पीरियड पर। सबने अपोज वगैरह करा, लेकिन नहीं, ये बने रहे वहाँ पे। इस तरह से सिस्टम चलता रहा, सती नहीं करी, लोगों के अपोज में जा रही थी। और लोगों को ये भी था कि एक औरत कैसे रूल कर सकती है, है ना, जैसे पहले टाइम भी हुआ था कैसे औरत रूल कर सकती है, वो सब कुछ भी यहाँ पर कहा गया, कई तरह की बातें वहाँ पर चल रही थी। लेकिन ये क्लेवर भी बड़े थे, ये क्या करते थे, इनको पता था कि सिस्टम की कौन से मिनिस्टर जो है फेवर में है, कौन से मिनिस्टर फेवर में नहीं है, जो फेवर में है या नहीं है उनको रिश्वत वगैरह दे के तो या फिर साइड में कर लिया, बाकियों की बातें निकलवाई और कुछ को मतलब अपने तरीके से मार दिया, जहर वगैरह दे के ब्यूटी से अट्रैक्ट वगैरह कर, ऐसे कहा जाता था, फिर जाता फिर जहर वगैरह दिया, फिर उनको मार दिया। तो कई तरह की बातें सामने आती है। लेकिन हाँ, अलग अलग तरीके यूज़ करें जिसकी हेल्प से जो भी इनको लगता था कि हाँ ये एनिमी है, आने वाले टाइम पे दुश्मन बन सकता है, कुछ ना कुछ कर सकता है, तो उसको मार दिया गया इस तरह से करके। तो और कहा जाता है बड़े ब्रूटल तरीके से मारा करते थे, जिसको भी मारना है बाकी को मैसेज आता था कि हाँ इनसे पंगा नहीं लेना, बड़ा खतरा रहने वाला है, तो इस तरह से बाकी को डराया जाता था, तो इस तरह से ब्रूटल भी कहा जाता था इन्हें। फिलहाल इतना आपको कहानी समझ आ जाए कि कैसे बेटा, अगर इनका अगर हम बात करें अभिमन्यु की बात करेंगे, अभिमन्यु को सिंहासन पे बिठा देते हैं क्योंकि 958 में क्षेमगुप्ता की डेथ हो गई है। अब कहा गया सती करो, सती नहीं करी। अभिमन्यु को जो है वो कहा था कि आज के बाद राजा जो है अभिमन्यु है, रीजेंट की तरह खुद काम करते हैं, नाम अभिमन्यु को लेकिन सारे काम खुद ही कर रही हैं। तो अभिमन्यु को जब शिक्षा दी जाती है, पढ़ाया जाता है, उनके उनके अंदर हर तरह की क्वालिटी जो है लाने की कोशिश करी जाती है। लेकिन बाद में अभिमन्यु की बात करेंगे, वो अपनी माँ को घर से बाहर निकाल देता है और चुड़ैल का दर्जा देता है कि चुड़ैल है ये, ऐसे वैसे करके इन तरह की बातें सामने निकल के आती हैं। लेकिन फाइनली अभिमन्यु की जब डेथ होती है नाइन सेवन टू एडी में, फिर से एक बार रूल जो है वो दीदा अपने कंट्रोल में कर लेती हैं। ये कहानी सामने आती है जो कि कलन के द्वारा मेंशन करा गया। अब आपको ये सीक्वेंस बता रहा हूँ, इस सीक्वेंस की तरफ मैं दोबारा से आऊँगा, ठीक है। हाँ चल मैं एक सीक्वेंस आपको और कवर कर दूँ, क्षेमगुप्त से रिलेटेड ये कवर कर लूँ क्योंकि हम आगे की तरफ जा रहे हैं। क्षेमगुप्त जो है वो जैसे मैंने आपको कहा कि वो ड्रिंकिंग, गैम्बलिंग या फिर हंटिंग इसी पे ज़्यादा फोकस किया करते थे। तो राज राज का जो भी सिस्टम था, है ना, स्टेट वगैरह जो भी उस टाइम पे थी, उसको संभालने का काम जो Queen Didda बड़े सही तरीके से कर रही थी, है ना। जैसे मैंने आपको कहा बड़ी क्लेवर भी थी ये, है ना, सही तरीके से काम काज समझती थी, किस तरह से सिस्टम चलने वाला है सब कुछ समझ रहे थे। तो पूरा राज्य संभाल के रखा हुआ था इन्होंने। और ऐसे कहा जाता है क्षेमगुप्त जो है वो Queen Didda की सारी बातें मानते, इसलिए क्षेमगुप्त को जो है इनके नाम से जाना भी जाता था ना। अगर मैंने कहीं पे मेंशन करा होगा, एक बार मैं आपको दिखा दूंगा, यहाँ पे यहाँ पे कहीं पे मैंने मेंशन नहीं करा, लेकिन हाँ क्षेमगुप्त की बात करें, यहाँ पे लिखा हुआ है उन्हें दीदा शेमा कहा जाता था, मतलब उनके नाम के साथ Queen Didda का नाम भी जोड़ा जाता था, क्योंकि वो अपनी वाइफ के बिना कुछ नहीं कर सकते थे, सारा कुछ वाइफ ही किया करते थे, डिसीजन भी जो वाइफ ही लिया कर रही थी, इस तरह की बातें सामने आती थी, तो इस तरह से मेंशन करा जाता था। तो वहाँ से इनको पता था कि पूरा सिस्टम वगैरह कैसे संभालना है, क्योंकि हस्बैंड जो है वो सही से फोकस नहीं कर पा रहे कि राज्य किस तरह से चल रहा है, किस तरह से चलना है, सारा इन्हीं के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी वगैरह थी। कहने को राजा क्षेमगुप्त थे, लेकिन डिसीजन सारे ये ले रही थी। फिर आगे बेटे के बारे, बेटा कहने में राजा था लेकिन डिसीजन कौन ले रही थी, Queen Didda अपने कंट्रोल में डिसीजन वगैरह ले रही थी। फिर जब अभिमन्यु की भी डेथ होगी, फिर अभिमन्यु के तीन बेटे थे, तो वो तीन बेटे कौन से कौन से थे, एक नंदी गुप्ता, उसके बाद एक त्रिभुवना और एक भीमगुप्त। इनका टाइम पीरियड थोड़ा थोड़ा ही रहा था, लेकिन कहा जाता है कि Queen Didda की बात करेंगे, जब इनका टाइम पीरियड आता कि हाँ मैंने राजा बनना है, बाकी के झांसी में आके कहते हैं हाँ मैंने राजा बनना है, मैंने राजा बनना है, मैंने राजा बनना है, तो Queen Didda ने एक एक करके उसको जहर दे के किसको किसी तरीके से मरवा दिया था। तो इन तीनों को भी Queen Didda ने मरवा दिया। और फाइनली नाइनटीन एटी वन तक जो सारे लास्ट पोता था, ग्रैंड मतलब डॉटर अभिमन्यु का जो बेटे थे तीन, उसमें से सबसे छोटा था, नाइन एटी वन में इसकी भी डेथ हो जाती है। उसके बाद जो है Queen Didda जो है वो इंडिपेंडेंट रूलर बन के चलती है। तो नाइन एटी वन से लेके एक हज़ार तीन तक कोई बचा नहीं है, तो इंडिपेंडेंटली किसने रूल करा, Queen Didda ने यहाँ पे रूल करा था। और Queen Didda क्या करती हैं अपने जाने से पहले पहले ही, क्योंकि आपको कहा जैसे क्लेवर थी बड़ी है, तो संग्राम राज की बात करेंगे, जो इनके बेटे, जो इनके भाई का बेटा था, भाई का नाम था उदयराज, उदयराज का बेटा है संग्राम राज, उसे कहा जाता है, उसे युवराज चुन लेते हैं और कहते हैं कि मेरे जाने के बाद नेक्स्ट राजा यही बनने वाला है। और वहीं से संग्राम राज जो है वो लोहारा डायनेस्टी की स्थापना करती है ना, लोहारा जो आज में पूंछ जिसे कहा जाता है, उसकी बात करी जा रही है। तो इस जो सीक्वेंस थी वो सारी समझ आ गई होगी कि क्षेमगुप्त से शादी की, डेथ होती है, फिर अभिमन्यु को बैठाया जाता है, फिर अभिमन्यु को तीन बेटे हैं, रीजेंट हर टाइम पे जो है वो Queen Didda ही रही है। तो पचास सालों तक लगभग Queen Didda ने रूल किया है, चाहे डायरेक्टली किया चाहे इनडायरेक्टली किया, लेकिन रूल किसने किया, Queen Didda ने किया।
अब क्यों कहा जाता है Queen Didda के बारे में कि चुड़ैल हैं इस तरह की बातें, और क्यों इन्हें इस तरह से भी कहा जाता है कि ये एक पावरफुल रानी थी जिन्हें हम सभी भूल चुके हैं, वो क्यों, वो सब भी डिस्कशन कर लेते हैं। देखो इनके टाइम पे जो कॉइन्स हुआ करते थे वहाँ पे दी शेम मेंशन, शेमा क्यों, शेम गुप्ता है और दी दिदा का नाम था, तो इस तरह के कॉइन्स आपको देखने को मिलते हैं। आपको मैंने जब कारकोटा डायनेस्टी पढ़ाई थी, कहा था कि कारकोटा डायनेस्टी का जब एंड हो रहा था तब ये डमारस करके ट्राइब थी जो सामने आ रही थी, जो आने वाले टाइम पे बड़ी पावरफुल हो जाएगी, है ना, पावरफुल हो रही थी उस टाइम पे वो। उसके बाद आपको बताया उत्पला डायनेस्टी भी आ गई, इसका मतलब वो और पावरफुल होते जा रहे थे। लेकिन Queen Didda की बात करेंगे, इनकी कमर तोड़ के रख दी थी। मतलब ये अगर Queen Didda उस टाइम पे ना होती, शेम गुप्ता का ही रूल चल रहा होता, इन्होंने कश्मीर अपने कंट्रोल में कर लिया। मतलब Queen Didda थी जिसने इनकी कमर तोड़ के रखी थी, इनको आगे नहीं आने दे रही थी। फिर Queen Didda के जाने के बाद दोबारा से ये पावर में आ रहे थे। इनके बारे में आगे बढ़ेंगे, दमारस के बारे में किस तरह से काम कर रहे थे ये। तो इनको बड़ा पूरे तरीके से अपने जो राज्य है ना उसको सेफ करके रखा हुआ था, किसी तरह का खतरा नहीं आ रहा था उस राज्य में। अपने टाइम पे 64 के आसपास टेम्पल्स बनाए, ये सारे श्रीनगर में बनाए, कहीं किसी जगह में बनाए। लेकिन बाद में कहते हैं ना कि लड़की है ये रूल कैसे कर सकती है, लड़की के बारे में कोई भी नेगेटिव बात आराम से फैलाई जा सकती है, लोग बिलीव वगैरह भी कर लेंगे, है ना। इस तरह की चीज़ें थी कि लड़की का रूल नहीं होना चाहिए, लड़की ने ये, ये काम किया वो सामने नहीं चाहिए, इस तरह की सोच हुआ करती थी। तो उस वजह से जो है जो भी प्रूफ थे या जो भी इस तरह की बातें तो सारी हटा दी गई वहाँ पे। कुछ अभी भी आज भी देखने को मिलती, लेकिन मैक्सिमम जैसे मंदिरों की बात की मैंने, वो सारे बाद में तोड़वा दिए गए थे कि रानी के ने बनवाए तो क्यों इनको रहने देना इस तरह से करके। तो और इनके बारे में ये मेंशन करा जाता है, गुरिल्ला वारफेयर आपने सुना होगा, है ना। वो गुरिल्ला वारफेयर कौन लेकर आया था, Queen Didda के बारे में कहा जाता है। यही वो थी जिन्होंने गुरिल्ला वारफेयर लाया था। इसकी हेल्प से पैंतीस हज़ार की सेना का मुकाबला करा था। सिर्फ 500 लोग थे इनके पास, उन 500 लोगों ने पैंतीस हज़ार का मुकाबला करा था और 45 मिनट में हराया था गुरिल्ला वारफेयर यूज़ करके। तो, तो आप समझ सकते हो कितनी पावर है Queen Didda की, किस तरह से सेव करके रखा हुआ था। महमूद ऑफ गजनी की बात करते हैं, दो बार एंट्री की यहाँ पे कश्मीर में, लेकिन कुछ नहीं हो पाया। क्यों? क्योंकि Queen Didda थी, अगर कोई और होता तो क्या पता काम खराब होता, लेकिन Queen Didda थी, इसी की वजह से जो है महमूद ऑफ गजनी दो बार यहाँ से हार के गया, नहीं आ पाया, सफल नहीं हो पाया इस यहाँ पे अटैक करने में। तो ये Queen Didda की पावर समझो कि कैसे पैंतीस हज़ार लोगों को हराया इतने कम मैन पावर के साथ, कैसे महमूद ऑफ गजनवी को दो बार यहाँ पे एंटर नहीं करने दिया, यहाँ से हटाना पड़ा, हटना पड़ा महमूद ऑफ गजनवी को। ऐसा नहीं कि लोगों के लिए बड़े काम भी किए, लेकिन जैसे क्रूएल कहा जाता है, क्यों? क्योंकि जिसको मारते थे बुरे तरीके से मारती थी। वो क्यों मारती थी? मैसेज जाना चाहिए दूसरों के पास कि हाँ ये बंदा जो है इसको मैं मार, उसने गलत किया तभी मार रही हूँ, तुम कुछ गलत मत करते ना इस तरह से करके। तो और भी कई सारे इन्होंने काम किए अपने राज्य की भलाई के लिए, इस तरह से इनके बारे में कई सारी बातें कही जाती हैं। और एक इनके टाइम पे एक बंदा था, नॉर्मल सा बंदा था, उसको इन्होंने राजा बनाया था, कहा गया उसके साथ अफेयर वगैरह था तो वो प्राइम मिनिस्टर वगैरह बना दिया था, लेकिन रूल उसको भी नहीं करने दिया था। तो इन्हीं बातों की वजह से जो Queen Didda को जो बदनाम करने की कोशिश की बाद में, लेकिन सिंपल सी बात है, रानी है, लड़की है, ऐसा हिस्ट्री में और भी कई सारी जो रानियाँ रही हैं, अभी एक और नाम आगे पढ़ेंगे आने वाले टाइम पे, उनके साथ भी ऐसे हुआ, जो पहले थी उनके साथ भी ऐसा होता था, क्योंकि ये सोच होती थी कि लड़का ही सब कुछ कर सकता है, अगर लड़का होगा वो कुछ भी करेगा वो सही है, अगर लड़की कुछ कर लेगा तो वो गलत हो जाएगी। और लड़की रूल कैसे कर सकती है, पुराने समय की सोच थी, उसकी वजह से जो है आज Queen Didda का नाम ख़राब हो चुका है। Catherine of Braganza, Catherine of Braganza मैं आपको बोल रहा हूँ, स्टार्टिंग में एक नाम आपके सामने मैंने मेंशन करा था, ये वाला सबसे पहली स्लाइड में मैंने कैथरीन ऑफ कश्मीर कहा, क्योंकि कैथरीन ऑफ रशिया हुआ करती थी, रशिया वाली। उन्होंने क्या किया था, जब हस्बैंड की डेथ हो गई थी तो हस्बैंड की डेथ होने के बाद क्या किया था कि खुद ही सारा पावर अपने कंट्रोल में की थी और अपने एरिया को एक्सपैंड करा था, तो अच्छे से रूल वगैरह करा था। तो उन्हें कैथरीन ऑफ रशिया से इसलिए कंपैरिजन करा जाता है कैथरीन ऑफ कश्मीर। हस्बैंड की डेथ के बाद राज्यों को किस तरह से संभाला था, थोड़ा एक्सपैंड भी किया था और किसने कारनामे करे आपको मैंने बताया, इसलिए कैथरीन ऑफ कश्मीर भी कहा जाता है। चुड़ैल रानी क्यों, जैसे आपको मैंने बताया वो सोच थी जिस सोच ने इन्हें, जिस सोच की वजह से कहीं हम इनके बारे में पढ़ते नहीं है, पढ़ाया नहीं जाता है, सोर्सेज मैक्सिमम भी देखने को मिलते क्यों हटा दिया गया इनके बारे में। आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग रहा होगा मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। अभी बस उम्मीद है ये मूवी जिसके बारे में बात किया है मणिकर्णिका रिटर्न्स, इसकी शूटिंग वगैरह जल्दी से स्टार्ट हो सो दैट इनके बारे में पढ़ने को मिले, क्योंकि इंस्पिरेशन है और ये ऐसा नाम है जिसके बारे में हिस्ट्री हिस्ट्री में नहीं पढ़ाया जाता है। पढ़ना चाहिए, हमारे पास भी जितनी नॉलेज होती है जहाँ से डाटा लेकर आते हैं आपसे शेयर करते हैं, लेकिन मैक्सिमम जो भी है अगर आप मूवी वगैरह देखो वहाँ पर क्लैरिटी देखने को मिलती है। मूवी एक ऐसा सोर्स है जिसकी हेल्प से Queen Didda सिर्फ कश्मीर के लोगों को नहीं पूरे इंडिया के लोगों को पता लगे Queen Didda के बारे में, Queen Didda कौन। तो प्राउड मोमेंट रहने वाला जम्मू कश्मीर के लिए। वीडियो को शेयर कीजिएगा, Queen Didda के बारे में मैं एक रील भी बनाने वाला हूँ इंस्टाग्राम में शॉर्ट्स में, उसे भी शेयर कीजिएगा। थैंक यू, जय हिंद।